गुड मॉर्निंग, आप सभी को मेरे इस यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। मैं आपको बता रही थी एलिमेंट्स ऑफ Communication, मतलब संचार के तत्व, है ना। संचार के तत्वों के बारे में मैं आपको समझा रही थी। तो पिछले वीडियो में मैंने आपको कम्युनिकेटर और मैसेज के बारे में डिटेल्स में बताया है। अगर कभी भी आए कि Communication के कितने तत्व हैं तो आपको याद रखना होगा। सरल तरीका बताते हैं सीएम का, है ना। सीएम का पावर होता है ना, सीएम का कैसे? सी से कम्युनिकेटर, एम से मैसेज, सी से चैनल और ए से Audience. सीएम का एकदम से सरल तरीका बता रही हूँ आपको। सीएम का चलते फिरते याद रखोगी। सीएम का सी से कम्युनिकेटर, एम से मैसेज, सी से चैनल और ए से Audience. कई बार क्या होता है कि इसको ऐसे पूछते हैं, कैसे पूछते हैं? इस तरह से पूछते हैं कि आप चैनल किस नंबर पर आता है, Audience किस नंबर पर आता है, है ना, उसका सीरियल ऑर्डर पूछते हैं। तो आपको सीएम का याद रखना पड़ेगा। कौन से याद कर रखोगे? सीएम का, channel, message, sorry communicator, message, channel और Audience. ठीक है, तो मैंने इन दोनों पर तो विस्तार से चर्चा किया है, कम्युनिकेटर पर और दूसरा मैसेज पर, है ना। कम्युनिकेटर और मैसेज पर हमने विस्तार से चर्चा कर दिया, तो आप मेरे पीछे वाले वीडियो में जाकर के आप देख सकते हो। तो आज मैं आपको चर्चा करूंगी किस पर? चैनल पर। चैनल मतलब माध्यम। चैनल का मतलब क्या हुआ? माध्यम, संचार का माध्यम, संचारक। जैसे मैं संचारक हूं, यहां पर मैं क्या हूं आपका स्रो, क्या हूं? श्रोता को समझाने के लिए मैं यहां पर एक स्रोत के रूप में काम कर रही हूं, है ना। सोर्स हूं मैं, संचारक हूं या वक्ता हूं या संप्रेषक हूं। ठीक है, तो संचारक अपने संवाद को, अपने संकेत को श्रोता तक पहुंचा रहा है, लेकिन कैसे पहुंचाएगा उसके लिए उसको एक माध्यम चाहिए। क्या चाहिए उसको? माध्यम। एक एग्जाम्पल बताती हूं। जैसे आप लखनऊ में बैठी हैं और आपको किताब चाहिए, ठीक है, आपको क्या चाहिए? किताब चाहिए। प्रकाशक कहाँ बैठा है? जयपुर में। प्रकाशक आपका जयपुर में बैठा है, आप लखनऊ में हैं और आपको किताब चाहिए। अब कैसे किताब पहुंचेगी आपके आपके पास? कौन सा माध्यम होगा? वही माध्यम जो किताब पहुंचा रहा है, चाहे कोरियर से जा रहा है या पोस्ट ऑफिस से जा रहा है या ऑनलाइन मंगवा रहे हो, तो ये माध्यम होगा। एक छोटा सा एग्जाम्पल से आपको मैं बता रही हूँ। मान लो आप कानपुर में बैठे हो और आपके ब्रदर आगरा में बैठे हैं, उनकी मोबाइल आपके घर पे छूट गई, उनको मोबाइल चाहिए कि भाई मैं दीदी मेरी मोबाइल छूट गई आपके घर पे, मुझे मेरी मोबाइल भिजवा दो। तो आप क्या करोगे?
आप क्या करोगे उनके मोबाइल भिजवाने के लिए? कुछ न कुछ साधन तो उपलब्ध करवाओगे, किसी व्यक्ति को भेजोगे या बस से भेजोगे या टैक्सी से भेजोगे या बाई पोस्ट भेजोगे या कोरियर से भेजोगे। तो जो मैंने अभी आपको बताया बस, टैक्सी, कार, कोरियर, ये सब क्या है? संचार के माध्यम है। एक एग्जाम्पल और बताती हूँ। मान लो एक तालाब है, तालाब के उस ओर आपके दोस्त खड़े हैं, तालाब के ओर इस ओर मैं खड़ी हूँ, जाने का कोई मार्ग नहीं है, कोई पुल नहीं है, है ना। अब बहुत बड़ा तालाब क्या नदी है, नदी भी बहुत बड़ी है, गंगा नदी है। गंगा नदी के उस छोर पर आपका गांव है, इस छोर पर आपके दोस्त का गांव है। बीच में आपका दोस्त कोई पैकेट आपको देना चाहता है, कोई आवश्यक सामग्री देना चाह रहा है। गंगा नदी में पानी अपने उफान पर है, या बहुत पानी, आप तैर के नहीं जा सकते, या आपको तैरना नहीं आता है, दोस्त को भी तैरना नहीं आता है, तो कौन सी सहारा लेंगे हम? कोई नाव जाएगा तब भिजवाएंगे, कोई जहाज जाएगा पानी का तब भिजवाएंगे। तो जो नाव हुआ, जो जहाज हुआ, यही हमारा क्या हुआ? माध्यम। क्या हुआ? ये हमारा माध्यम हुआ। समझ गए बात को? संचार अब समझ में आ गया है ना। संचार क्या है? संवाद को, कम्युनिकेटर अपने संवाद को जो श्रोता तक पहुंचा रहा है वही तो चैनल हुआ। जैसे माँ अपने बेटे को बता रही है प्रातःकाल जग करके आपको अपना होमवर्क करना है। अब यहाँ कहोगे मैडम यहाँ कौन से माध्यम है, हम तो डायरेक्ट अपने बच्चे को कह दिया। पूछोगे ना हमसे, प्रश्न करोगे ना कि हमने तो डायरेक्शन दे दिया, उसने सुन भी लिया, तो यहाँ पर कौन सी माध्यम है? यहाँ पर माध्यम है आपकी हवा। आपने जो बातें बोली, पास में हवा फैल रहा है और हवा से ध्वनि तरंगे आपके पुत्र के कान तक पहुंच रहा है, और आपके पुत्र के कान तक पहुंचने के बाद शब्द का एनालिसिस हो रहा है और वो समझ रहा है कि मम्मी ने कहा है होमवर्क करने के लिए। और अगर आपका बच्चा कहता है अभी मैं नहीं करूंगा, मैंने रात में ही पूरा कर लिया है, या मैं खेल के आऊँगा तब करूँगा, तो उसने जो बातें बताई और आपने जो बातें सुनी वही हवा माध्यम के रूप में काम कर रहा है और ध्वनि तरंगे माध्यम वाहक के रूप में काम कर रहा है, है ना, वाहन के रूप में काम कर रहा है। समझ गए बात को? और बात आप तक पहुंच रही है। तो इस, अगर इसका डायमेंशन हम देखेंगे, चैनल का डायमेंशन, फैलाव कितना है, इसकी अवधारणा क्या है, तो इसकी अवधारणा में तीन चीजें आती हैं। तीन चीजें आती हैं चैनल की अवधारणा में। पहला क्या आता है? Encoding and decoding of the message. जो संवाद है, जो संकेत है, जो संदेश है, उस संदेश को सोच समझ करके इनकोड करके वक्ता बोलता है। संचारक उटपटांगी बात नहीं बोलता है। अगर उटपटांग बात बोलता है तो सोचो कि पागल है, और पागल की बात कौन सुनता है? कोई नहीं सुनता है, है ना। तो कोई भी बात अगर आप बोलना चाहते हैं तो पहले उनको गूंदते हैं। हमारे कभी कहते हैं ना, हमारे जो संत है, महात्मा है, वो कई बार कहते हैं कि आप बोलने से पहले गुणिए, गुणिए मतलब उस पर विचार कीजिए, तब उस पर को बोलिए। आप जो बोलने जा रहे हैं वह दूसरे पर क्या इंपैक्ट डालेगा। तो इसी चीज को इसी चीज को Communication के क्षेत्र में कहा गया है कि संचारक बोलने से पहले अपनी बातों को इनकोड करे, मतलब समझे, विचारे, उस पर मनन करे कि जो हम बोल रहे हैं वो क्या सत्य है, कितना परसेंट सत्य है, वो श्रोता के दिमाग में जाकर के क्या इंपैक्ट डालेगा, है ना। समझ गए बात को, इंपैक्ट डालेगा। तो आपको ये चीज समझ में आ गई, इनकोडिंग एंड डिकोडिंग। उसके बाद चैनल क्या है, एक वाहन है, वाहन है। जैसे मान लो आपको अपने ऑफिस पहुंचना पड़ता है तो आप क्या करते हो, किसी वाहन पर बैठ के जाते हो या पैदल जाते हो, क्या करते हो, दूर है दस किलोमीटर है, आपने मोटरसाइकिल लिया तो मोटरसाइकिल पर आप बैठ के जाते हो, तो ये क्या है, एक वाहन है। और फिर तीसरा आता है वाहन माध्यम, वाहन का माध्यम है ना, ये कैरियर है, व्हीकल कैरियर है, ठीक है। तो ये तीन चीज इसकी फैलाव आती है। तीन फैलाव अगर आएगा, एग्जामिनेशन पूछे कि मैसेज चैनल का कौन कौन से डायमेंशन है, तो पहला आएगा encoding and decoding of the message, second आएगा व्हीकल, और थर्ड आएगा व्हीकल कैरियर, व्हीकल माध्यम। एग्जाम्पल के माध्यम से आपको मैंने बताया है। जैसे आपने अपने बच्चे को कहा दस बजे स्कूल जाना है बेटा, आप तैयार हो जाइए। आपने उनको क्या कहा, डायरेक्ट किया अपने बेटे को कि दस बजे स्कूल जाना है। आपके बेटे ने समझ लिया कि आज मम्मी को, है ना, मम्मी डायरेक्ट कर रही है मुझे दस बजे स्कूल जाना है। तो यहाँ पर आपने जो बोला वो क्या हुआ, संचारक, आपने मैसेज दिया। क्या मैसेज दिया कि बेटा आपको दस बजे स्कूल जाना है, ये आपका मैसेज है, ठीक है। हवा यहाँ पर माध्यम है, हवा में बात गई, बच्चे ने सुना, तो ध्वनि तरंगे जो आपने बोला उसकी साउंड जो है, साउंड वेव्स उसको कन्वर्ट किया आपकी बात को, और फिर आपके बेटे के कान तक पहुंचाया। उसके कान में पहुंचने के बाद ध्वनि तरंगे उसको डिकोड किया, ठीक है ना, कि शब्द क्या है, है ना, क्या मम्मी बोल रही है, और वो सुन करके प्रतिक्रिया करता है या सुन करके चुपचाप रहता है, जैसा उसकी इच्छा होता है वो करता है। तो ये जो चार चीजें हुई, आपने बोला, क्या बोला, किस माध्यम से बोला, यहाँ पर हवा है, ठीक है, माध्यम, और आपका पुत्र जो है सो श्रोता है, audience है, ठीक है, या प्राप्त करता है, रिसीवर है। यहाँ पर जैसे मैं यहाँ पर खड़ी होकर के आपको बताना चाह रही हूँ, आप दूर दूर जगह पर बैठे हुए हैं, मैं जो बोल रही हूँ ये हमारा केवल कमरा है, कमरे में मेरी हवा जा रही है, और जो कमरे के आसपास की जो चीजें हैं, जो वस्तुएं हैं, है ना, वो वस्तुएं सुन रही हैं इस बात को, लेकिन वो प्रतिक्रिया थोड़ी देंगी, प्रतिक्रिया तो आप लोग दोगे। तो यहाँ पर आप जो दूर दूर बैठे हो, कोई कानपुर, कोई लखनऊ, कोई बेंगलोर, कोई फिरोजाबाद, कोई बिहार, कोई बंगाल, है ना, कोई पाकिस्तान, कोई नेपाल बैठा हुआ है। तो हमने यहाँ क्या किया है, यूज किया है किसका, किसका, ऑनलाइन मोबाइल का, यूट्यूब का, है ना। यूट्यूब में हमने इसको ही यूज किया है। तो यहाँ पर हमारा क्या है, स्मार्टफोन। स्मार्टफोन हमारा क्या हुआ, चैनल है। तो चैनल क्या हो सकता है, चैनल एक व्यक्ति भी हो सकता है, चैनल एक ऑब्जेक्ट भी हो सकता है। चैनल का सीधा सीधी समझो कि माध्यम क्या है, कम्युनिकेटर, संचारक, संचारक और श्रोता के बीच एक पुल का काम करता है, एक ब्रिज का काम करता है, है ना। किस पर, अपने संदेश को पहुंचाने के लिए एक पुल का काम करता है, एक ब्रिज का काम करता है। ये और ये क्या हो सकता है, एक पर्सन हो सकता है और एक, या तो कोई वस्तु हो सकता है, है ना। पर्सन हो सकता है, जैसे मैंने अभी आपको एग्जांपल बताया, जैसे मैं अपने बेटे को बोली, बेटा मेरा जरा से आज सेट कर दो, आज मेरी मोबाइल सेट कर दो, मुझे ऑनलाइन क्लास लेनी है। तो जो मैंने उसको बात बताया वो पर्सन था। और अभी जो मैं आपको बता रही हूँ, जिस माध्यम से आपको बताया जा रही हूँ, वो आपका क्या है, ऑब्जेक्ट है। ये ऑब्जेक्ट रेडियो हो सकता है, ये प्रिंट मीडिया हो सकता है, ये टेलीविजन हो सकता है, ये टेलीफोन हो सकता है, ये न्यूज़पेपर हो सकता है, कंप्यूटर हो सकता है, पंफलेट हो सकता है, लिफलेट हो सकता है, कुछ भी हो सकता है ऑब्जेक्ट। जैसे एक्सटेंशन वर्कर जाता है सिखाने के लिए, है ना, गांव में, तो कुछ न कुछ मीडिया का उपयोग करेगा, ऐसा वो नहीं सिखा पाएगा, है ना, ऐसा वो नहीं सिखा पाएगा। सबसे पहले बैनर लगाता है, लोगों को अवेयर करता है कि भाई हम अटेंशन क्रिएट करता है कि यहाँ पर बैनर लगा हुआ है। तो आप ये देखो, ऑब्जेक्ट में क्या हो सकता है, रेडियो, क्या हो सकता है, प्रिंट मीडिया, क्या हो सकता है, टेलीविजन, क्या हो सकता है, टेलीफोन, है ना, कंप्यूटर। जिन मीडिया के माध्यम से, जिन वस्तुओं के माध्यम से हम अपने संदेश को लोगों तक पहुंचाते हैं, वही तो हमारा माध्यम हुआ। एक एग्जाम्पल बता रही हूँ आपको समझाने की दृष्टि से। अभी आपने सुना है, बड़ी जोर शोर से सुना है कि रूस ने अटैक किया है यूक्रेन पर। रूस कितना दूर है, यूक्रेन कितना दूर है, हमें कैसे पता चल रहा है कि वहां पर क्या हो रहा है, कितने भारतीय बच्चे वहां फंसे हुए हैं, कैसे पता चल रहा है, है ना। हमें पता कैसे चल रहा है, प्रिंट मीडिया के माध्यम से। हमें कैसा पता चल रहा है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के माध्यम से। आपको टीवी बता रहा है, आपको रेडियो बता रहा है, आपको मोबाइल बता रहा है, आपका स्मार्टफोन में न्यूज आ रहे हैं, है ना। तो जो जिन वस्तुओं के माध्यम से हम चीजों को जिन संदेशों को हम पढ़ रहे हैं, समझ रहे हैं, वही तो हमारा माध्यम कहलाता है। तो अगर माध्यम का प्रसार और फैलाव देखोगे, द डायमेंशन देखोगे तो तीन चीजें आएंगी, encoding and decoding of the message, दूसरा है व्हीकल और तीसरा है व्हीकल का माध्यम। मैंने तीनों चीजों को समझा दिया। यह चैनल कम्युनिकेटर और audience के बीच में क्या करता है, एक ब्रिज की तरह काम करता है, एक सेतु की तरह काम करता है, एक पुल की तरह काम करता है। मान लो हमारी आवाज कितनी दूर तक जा सकती है, हम यहाँ बोल रहे हैं कितनी दूर तक आवाज जाएगी हमारे पड़ोस में ज्यादा से ज्यादा, लेकिन हमारे अगर तीन मंजिल चार मंजिल है, लोग बैठे हुए हैं, तो क्या वहां तक मेरी आवाज पहुंचेगी? मैं बोल रही हूँ सो नहीं पहुंचेगी। हमारे दूसरे कमरे में पहुंच सकती है, तीसरे कमरे में पहुंच सकती है। तेज आवाज है तो ज़्यादा से ज़्यादा ऊपर वाले मंजिलें पहुंच सकती है। लेकिन अगर हमारा मकान तीन या चार मंजिल का बना हुआ है या पड़ोस में और लोग हैं, क्या उनको मेरी आवाज़ सुनाई पड़ेगी? नहीं सुनाई पड़ेगी। हवा है लेकिन साउंड में उतनी कैपेबिलिटी नहीं है कि जाकर के वहाँ पहुँचाए। तो इसके लिए मीडियम का, चैनल का यूज किया जाता है, है ना। मीडियम, चैनल, माध्यम का यूज किया जाता है। मैं अब ये चैनल कुछ भी हो सकता है, जैसे अभी आपका मोबाइल है, स्मार्टफोन है, आप अपनी बातों को अपनी सहेलियों को किसके माध्यम से बताते हो? दूर बैठी है, चाहे आपका पीहर दूर है, आप यहाँ बैठे हो, आपको कोई बातचीत करनी है, कोई बधाई देनी है, कोई सुख दुख की बातें करनी है, तो फिर आप क्या करोगे, है ना? क्या करोगे फिर आप, हैं? फिर क्या करोगे आप? फिर तो आप फोन का ही उपयोग करोगे ना। ठीक, थैंक यू। फिर मिलता है बेटा अगले वीडियो में, तब तक ले जाने के दो इजाजत, बाय बाय।